के का iphone C साथ हमें हिलो फ्रेंज्ट्स विल्कम बैग् टु माई चेनल फ्रेंश के चांट्स न में हिस वीडियो में 42 साइज के गटरी ब्लाओज तकी पेपर पे Тем करेंगे के यहां पर derive की मार्किंग करेंगए तो देकिए हम इंपर o का साइज है भी है लंबाई हम थोड़ा सा जाधा लेंगे नहीं तो ब्लाउज की लिंद्ध जोए उपर की और चोड़ने लगती है तो यहां पे मने ब्लाउज की लिंद्ध 15 इंच रखी है फ्रंट पार्ट है इसलिए हम दो इंच का मार्जन रखा है ने सो 17 इंच पर मार्क के तो हमने इस पेपर को इस नहीं कट कर लेना है एक्स्टा पर बिह भादा देंगे अब देखे क्रिकिया हम समकाने मार्किंग रहें है यह देखिए लाइन को सीधी मर्क करना है इस तरह से अब यहां पर चेस्ट का चाह उठाए लेंगे चेस्ट पर आली से हमने साड़े दस इंच ले ले लेना है और दो इंच माजन का रखेंगे माजन आप अपने एक वर्डिंग रख सकते हैं देल इंच से कम न रखें दो इंच से ज्यादा भी रख सकते हैं यहां पर देखिए हमने बैक की गोलाई देल इंच पर देनी है फ्रंट की एक इंच पर देंगे तो फ्रंट का पार्ट है हमने जो एक इंच कमाक लगा था उस पर गोलाई देना है यह देखिए अब यहां पर देखिए गले की चोड़ा साड़े तीन इंच लिए ब्रोडनेस आप चाहे तो बढ़ाएं या उसी पर मार्क कर सकते हैं तो थोड़ा ब्रोड गला अच्छा लगता है देखिए हमने यहां टक्स पाइंट की लंबाई चेस्ट का चोथाई प्रस हाफ इंच लेना है तो हमने या इंच पर टक्स देखिए हमने इस तरह से बिल्ट का स्रिप देना है यह देखिए हाफ इंच हुकाई का ले लते हैं कमर की मार्किंग कर लेंगे हाप पर कमर 36 है तो देखिए इस तरह से करके आपने 36 को फोर फोल्ड करना है तो हमारा नौ इंच आ रहा है तो नौ मारी कमर हो गई हाफ ish का माजे लेना है इस तरह से cutting और fitting की लाइन को mark कर लेना है जैसर आपने को चैशन आप सकते हैं यह आला है प्सकाथ कॉस्ट हुलोगी कट्री की लाने को मरक कर लेना है हुँ आप जहांप पे tv आप 96 काट्री कि को हमारा साथ इंचा रहा है तो कटोरी का साइज हम साथ इंच रखेंगे तैयार कटोरी साथ इंचा चाहिए यहाँ ठाए इंच drives लेना आर्मोल के पास गली के पास एक इंच लेना है तीनअ पॉइंट को देखिए दर से मिला देना है तो यहाँ वार इंटरी का हो गया है तो देखिए हां से अपने एक्स्टाप कपड़े को कट कर देते हैं पेपर को और सेप के कॉर्डिंग कटिंग करेंगे तो साइट का पार्ट भी मारा कम्प्लीट हो गया है यह देखिए तो दोनों पार्ट मारा फ्रेंट का कम्प्लीट हो गया है हम कट्रोरी का पा हर साइज का बलाउज बता रहे हैं इसलिए हमने पेपर कटिंग बताई है और नहीं तो आप इसे कप्टे पे कट कर सकते हैं और जब भी आप कटोरी को कट करें तो कप्टा क्रॉस में हो यानि स्ट्रेचिबल हो और देखिए हमने दोनों साइड एक एक इंच ले लेना है बहुत सारे लोग यहां पे डेढ़ इंच एक्सटा लेते हैं पर फ्रंस का मारा साइज चोड़ा हो गया है तो हैबी साइज हुआ है तो यहां पे मारा चेस्टी नहीं है भी होता है बाकि पूरी इसलिकल में कोई चेंज नहीं करना है एक इंच एक्सटा लेना है आपसेयिश साइड हमने कटॉरी को इस्तार से रहक करके इसका से उताह लेना है तो जो प्रमने माक लगा था वशीब हमनें कटॉरी को रखा छिशीब यहां को प्राम खिचुअनCal कैश दहां यह को लिए ह इसे अगर आप नहीं लेंगे तो आपका काटोरी जोए छोटा भी हो सकता है इसे बेसेस करके आप ध्यान दे इसे इस मार्क को जरूर लगाएं अब यहां पर देखिए इतना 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 वारा पार्ट आ रहा है इसका हम सेंटर लेंगे आप सेंटर से डिखिए नीचे हमने पाउन दो इंच लेना है यहीं पर थोड़ा साम ज्यादा लेते हैं हमने द phrases 8 में दो पाऌंट कम लिया है इस तरह से यहां पे मिला और इसको यहां पे मिला देना है टॉक्स की यहां साहवे तीन इंच लिए और चोड़ाय देखिए फ्रंस यहां पर भी हम डेढ़ इंच ही लेंगे दोनों साइड तो यहां पर इमने डेढ़ इंच का टक्स लगाना है दोनों टक्स मिला कि माई तीन इंच की हो जाएगी तो देखिएगा कितना पर्फेक्ट कटोरी बन के आते एक बा इसको भी हम आगे देख लेंगे दो यहाँ पर देखिए हमने कटिंग कटोरी यह स्कुको कट कर देते हैं टिंडर से फोल्ड करेंगी और दिन यह कर दोने तरह कि तो यहां पर डेक्स आइए और परफ्रेक्ट सांट लिए आपको वीडियो को कमेंट करकी बताईएगा और वीडियो को लाइक और शेघर बी कर लीजिएगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो subscribe कर लेजेगा थैंक यू